Pakistan मांगे मोदी मोदी, वहीं मोदी के नक्शे कदमों पर चला ड्रैगन। सात समंदर पार मोदी को मिले बड़े सम्मान, फिर भी विपक्ष बोला मोदी हटाओ देश बचाओ। आखिर देश की जनता किसका देगी साथ? इस पर क्या कहती है श्री Sant Betra Ashoka जी की भविष्यवाणी, देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Kavita राणा। अपना प्यार देने के लिए और एक लाख सब्सक्राइबर होने के लिए हम अपने दर्शकों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। और आज हमारे साथ एक बार फिर मौजूद है दुनिया के सुप्रसिद्ध सुदर्शन चक्र ज्योतिषआचार्य श्री Sant Betra Ashoka जी। सर, आपका स्वागत है हमारे इस Dharm Gyan पेज।
नमस्कार।
चुनावी माहौल है देश भर में, जो कि पीएम मोदी जी का डंका देश में भी बज रहा है और विदेशों में भी बज रहा है। जी हाँ, जो Pakistan, पड़ोसी मुल्क Pakistan नहीं चाहता था कि भारत का अगला वज़ीर आज़म प्रधानमंत्री बने, आज वही Pakistan चाहता है कि भारत का पीएम सिर्फ और सिर्फ मोदी जी ही बने। जो बात विरोधी नहीं समझ पाए वो Pakistan के वज़ीर आज़म इमरान खान समझ चुके हैं और इसी पे हम चर्चा करते हैं सर से। सर, क्या समझें?
देखिए, एक बहुत पुराना मुहावरा है, झुकती है दुनिया झुकाने वाला चाहिए। अब Pakistan के पास ईवीएम वाला मुद्दा तो है नहीं कि वो किसी तरीके से बोले कि Pakistan ये बोले कि माननीय मोदी जी ईवीएम में या भारतीय जनता पार्टी ईवीएम में कुछ गड़बड़ करके जीतेगी। उनको अब साफ क्लियर कट नज़र आ रहा है कि एक सुनामी आ रही है जो सब विपक्ष को तहस नहस कर देगी। तो इसलिए उन्होंने Congress का दामन छोड़ के, अभी तक तो Pakistan से बॉर्डर पार से जितना भी वक्तव्य आ रहे थे वो ये आ रहे थे कि भाई Pakistan का समूल नाश होगा अगर मोदी जी आ गए तो। लेकिन मोदी जी ने अपने कामों से, अपने कारनामों से, अपने स्ट्रॉन्ग एडमिनिस्ट्रेशन से सिर्फ देश के अंदर नहीं, देश वालों, देश के अंदर वालों के पास तो बहुत कुछ है बोलने का, ईवीएम भी है, बेरोजगारी पे भी बोल सकते हैं कि अनकाउंटेड पार्ट, पार्ट पे आप कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन उसको अकल आ गई है, समझ आ गई है कि ये बंदा मारता है, मारता कम है, घसीटता ज़्यादा है। अगर अभी आने से पहले, दूसरे टेन्योर से पहले अगर हम चरणों में नहीं पड़े, झुके नहीं, तो ये फिर घसीटेगा, और फिर घसीटेगा तो कोई पानी नहीं देगा। तो अपनी छवि को ठीक रखने के लिए पहले ही दंडवत हो गया।
बहुत बड़ा बहुत बड़ा चमत्कार है। इससे और बड़ा मिरेकल क्या चाहिए आपको?
लेकिन सर, विरोधियों का कहना है कि जो कि इमरान खान का बया बड़ा बयान आया चुनावी माहौल में पीएम मोदी सरकार के समर्थन में, विरोधियों का कहना है कि इमरान खान तो पीएम मोदी जी के साथ मिल गए।
बिल्कुल मिल गए हैं, मिल के ही जब आप अगर सामने वाले का कुछ बिगाड़ नहीं सकते तो नत नतमस्तक होके ही कुछ ले सकते हैं। और वो वो पिछले पाँच साल में देख चुका है उनकी क्या हालत हुई है। आज Pakistan की जो पोजीशन है वो किस कारण है? दुश्मनी सिंगल मोदी जी से ली, आज उनकी हालत क्या है? वहाँ पे लोग यहाँ से जो एक्सपोर्ट मेडिसिन्स होती थी, यहाँ से जो सब्जियाँ एक्सपोर्ट होती थी, यहाँ से जो भी एक्सपोर्ट होता था या इंपोर्ट होता था, सब पे इतनी हैवी ड्यूटी लग गई है कि that is not in their reach. यहाँ तो हर एक की रीच में है, यहाँ जिसने खाना है खाएगा, टमाटर पाँच सौ रुपये किलो हो जाए तब भी खाएगा, खाने वाले खाते हैं, फिर उसको आनंद से खाते हैं कि ये पाँच सौ रुपये किलो वाला टमाटर खा रहे हैं। लेकिन वहाँ बात हालत बहुत ख़राब है और उस हालत को देख के कि अल्टीमेटली आप जो नेता हैं, आप जो भी हैं, आवाम के कारण है। आवाम त्रस्त हो जाएगी तो आपको अपने आप को चेंज करना पड़ेगा और वो चेंज जो है सामने बॉर्डर पार भी आपको नजर आ रहा है और ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी उपलब्धि है।
सर, ऐसे में हम क्या समझे कि Congress के लिए एक बहुत बड़ा झटका है इमरान खान का ये कहना कि अगर मोदी सरकार आती है तो उनके राज में ही न सिर्फ कश्मीर जैसा मसला सुलझ सकता है, बल्कि उनकी जो एक अंतर्राष्ट्रीय छवि जो एक बन चुकी है उसमें भी सुधार हो सकता है। क्योंकि अब तक तो हमारे देश में 60 सालों तक Congress ने ही राज किया है। भले Congress ने कितना ही पाकिस्तानी प्रेम दिखाया हो, लेकिन आज तक उनके कार्यकाल में कोई भी उनके वहाँ से प्रधानमंत्री Pakistan में नहीं गए। लेकिन एनडीए के शासन में फिर चाहे वो अटल बिहारी वाजपेयी जी हों या फिर खुद पीएम मोदी हो, वो कई बार उन्होंने दोस्ती का हाथ बढ़ाया है और Pakistan गए हैं, भले ही पीठ पीछे Pakistan ने कई बार पीठ पीछे छुरा घोपा हो।
देखिए, कश्मीर की बात की है आपने, कश्मीर में जो डिसीज़न माननीय मोदी जी ने लिया है और जो डिसीज़न आर्मी ने जो ऑपरेशन चलाए, ऑपरेशन क्लीन, एक साइड से उग्रवाद का सफाया, Pakistan को समझ आ गया कि now we can't. अब वो जो ये जो सी प्रॉक्सी वार कर रहा था उसमें भी उसके घुटने टिक चुके हैं, क्योंकि उसके घर में जाके ठोका है। यहाँ तो ठुक ही रहे हैं, यहाँ आपको अब आतंकवादी उग्रवादी घटनाएं कम नज़र आ रही हैं, यहाँ तो ये लोग ठुक ही रहे हैं, लेकिन घर जब जाके ठोका तो उसकी आंखें खुल गई कि भैया ये गलत जगह पे आपने गलत डायल नंबर डायल मत करो, नहीं तो खामियाजा भुगतना पड़ेगा। कश्मीर की स्थिति तो सुधर चुकी है, वहाँ मुट्ठी भर अलगवादी जो अपना अलग आलाप जो है दे रहे हैं, उनको ये समझ आ जाना चाहिए। मोदी जी जो हैं वो सरदार पटेल की कैटेगरी के नेता हैं। सरदार पटेल ने 546 जो छोटे-छोटे वो थे रजवाड़े, उनको मिला दिया था। और ये तो मोदी जी हैं, कश्मीर उनके लिए कुछ भी नहीं है। और मैंने बहुत पहले बोला था, मोदी जी के लिए कश्मीर करेक्ट करना is battlefield for India, entire India, ताकि कहीं पे भी दोबारा कैराना जैसी घटना ना हो। अपनी कान और आंखें जिसकी खुली हुई हैं, दोबारा ऐसा कोई दुस्साहस नहीं करेगा। क्योंकि कश्मीर में जो मार पड़ी है, अभी तो मार पड़ी है उग्रवादी और आतंकवादी और अलगवादी तत्वों पे, अभी उनके जो रहनुमा हैं, उनको जो शेल्टर कर रहे हैं और जहाँ से उनको फंडिंग आ रही है, जब उन पे शिकंजा कसा जाएगा तो कश्मीर is clean. Modi ji ने ये संकल्प लिया है कि ब्राह्मणों को जो वहाँ से विस्थापित हुए थे अब्दुल्ला के रिजीम में, उनको सबको दो-, दोबारा जाके वहाँ पे हम स्थापित करेंगे।
चलिए सर,
धारा 370 एबॉलिश ख़त्म होगी, 35 से ख़त्म होगी, कश्मीर भारत का सबसे प्यारा अंग होगा।
चलिए सर, विपक्ष माने ना माने, लेकिन Pakistan के वज़ीर आज़म तो मान चुके हैं कि मोदी राज में ही हमारा भला हो सकता है। लेकिन बात अगर सर हम ड्रैगन की करें, चीन की करें, जो हर वक्त चाल चलता रहता है, अब चीन भी पीएम मोदी के नक्शे कदमों पर चल रहा है। वहाँ के राष्ट्रपति शी जिनपिंग भी जिस तरह पीएम मोदी ने देश भर में स्वच्छ भारत अभियान छेड़ा, उसी तरह अब वो भी अपने वहाँ स्वच्छता के चलते अभियान छेड़ रहे हैं। सर क्या कहें कि ये एक तरह से कहें कि पीएम मोदी से प्रभावित हो चुके हैं अब जिनपिंग भी।
देखिए कितनी बड़ी बात है, मैं, मैं कई बार बोल चुका हूँ कि Modi is not a national leader, he is a international leader. Internationally उनके किए हुए कार्यों को एक्सेप्ट किया जा रहा है, चाहे वो China है, चाहे वो Russia है, चाहे वो अमेरिका है, और अब Pakistan. Pakistan में भी अगर इमरान खान गद्दी पे बैठे हैं, यो जो चेंज आया है मोदी मोदी कह के ही तो आया है। Pakistan मीडिया को देखिएगा, जब भी बोलता तो एग्जाम्पल सेटर is Modi ji.
तो he is not a national leader, he is a international leader. ये हमारा दुर्भाग्य है कि हमारे जो विपक्ष में बैठे हुए नेता हैं वो इस चीज़ को सराह नहीं रहे हैं, जिस चीज़ की उनको सराहना करनी चाहिए। भाई आप सराहना करके भी तो आपको वोट मिले।